नमस्कार मेरे प्रिय साथियों, कैसे हैं दोस्तों आप सब। आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे और अपनी आने वाली विभिन्न परीक्षाओं की तैयारी बहुत ही बढ़िया तरीके से कर रहे होंगे। दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ एमकॉम की फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट। इसमें आपको मैं बताऊंगा एंट्रेंस की, MERIT की, ये दोनों कट ऑफ हो गई और इसके अंदर जो सी डब्ल्यू और P W D form fill करते हैं उन सभी की जो कट ऑफ है, फर्स्ट कट ऑफ पूरी शेड्यूल जो है इसके अंदर आपको मैं पूरा क्लियर कर दूंगा। और इसकी पीडीएफ आपको हमारे TELEGRAM CHANNEL पे मिल जाएगी। TELEGRAM CHANNEL का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आ रहा है, आप सभी वहाँ ज्वाइन हो जाइए, आपको वहाँ पर इसकी पीडीएफ उपलब्ध हो जाएगी। बात करें जो 2022-23 सत्र की तैयारी कर रहा है उन सभी के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन वाली होगी, क्योंकि दोस्तों 2022-23 के सत्र में जब भी दिल्ली विश्वविद्यालय अपने फॉर्म रिलीज़ करेगा, ENTRANCE के, MERIT के, जैसे भी फॉर्म आएंगे, कैसे फॉर्म फिल करना है, कैसे हमें प्रेफरेंस लगानी है, कैसे ENTRANCE होगा, कैसे एडमिट कार्ड आएगा, जो सभी तमाम जानकारियाँ होती हैं दिल्ली विश्वविद्यालय की, आप सभी को हमारे चैनल के माध्यम से अप टू डेट मिलती रहेंगी, जैसे यहाँ पर इस साल भी मिल रही हैं 2021 के। समझ गए? तो आप सभी को बता दूं, ये मैं आपको एमकॉम की फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट जाऊंगा। जैसे कि मैंने आप सभी को बता दी, ENTRANCE, MERIT और सी डब्ल्यू डी और पी डब्ल्यू डी, इन दोनों का फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट पूरा का पूरा शेड्यूल है इसके अंदर। बिल्कुल आप सभी को देखना है कि इसके अंदर सबसे देखिए हाईएस्ट कितने गए हैं मार्क्स और सबसे कम मार्क्स कितने गए हैं। आपको इस हिसाब से तैयारी बना के रखनी है कि आपका 2022-23 की सत्र की तैयारी कर रहे हो तो आप जो है इस हिसाब से प्रिपेयर हो जाओ। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ENTRANCE के लिए। तो ENTRANCE के लिए आपकी कट ऑफ लगा दी है मैंने। तो यहाँ पे हाईएस्ट मार्क्स गया जनरल कैटेगरी के लिए 265। तो यहीं पे हम बात कर लेते हैं ओबीसी कैटेगरी के लिए। तो ओबीसी के लिए गया है 196। सभी अपना नोट डाउन करते रहें। बात करते हैं ENTRANCE में एससी कैटेगरी के लिए कितना गया है एमकॉम में, तो 179। इतना ही आप जो है स्कोर बना के रखिए, 180 तक अपना स्कोर रखिए, अच्छे से तैयारी करिए और जैसे भी इन्फॉर्मेशन होगी तो आपको मैं सबसे पहले प्रोवाइड करा दूंगा चैनल के माध्यम से। इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके अभी से ज़रूर रखिए और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस रखिए कि कुछ भी इन्फॉर्मेशन होगी दिल्ली विश्वविद्यालय की आप सभी को सबसे पहले मिलती रहेगी। अगर आप एसटी कैटेगरी के हैं और ENTRANCE की तैयारी कर रहे हैं एमकॉम की, तो आपके कम से कम 180 स्कोर तक होना चाहिए फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट के लिए एमकॉम में। अगर आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ENTRANCE की तैयारी कर रहे हैं एमकॉम की, तो 202 मार्क्स आपके कम से कम होने चाहिए। बात करते हैं MERIT लिस्ट की। तो मेरे साथियों यहाँ से लग गई है आपकी MERIT की लिस्ट और जो भी अनरिजर्व कैटेगरी वाले हैं उन सभी के लिए बता दूँ, यहाँ पर जो है क्वालिफाइंग मार्क्स आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 100, पूरे 100 गए थे यहाँ पर, और दूसरा देख सकते हैं 89.99। तो मतलब कम से कम आपको 89 या 90 क्रॉस रखने पड़ेंगे अगर आप जो है ड्यू में एमकॉम करना चाहते हैं जनरल कैटेगरी से, 90% आपके होने चाहिए। बात करते हैं फिर ओबीसी कैटेगरी के लिए। तो मेरे साथियों अब आ गए हैं हम ओबीसी के लिए जो MERIT से एडमिशन लेने जा रहे हैं एमकॉम के, तो उन सभी के लिए कम से कम 85% उनकी मार्क्स होने चाहिए ग्रेजुएशन में। समझ गए, 85%, बिल्कुल 85% तक आप अपने जो है बना के रखिए थर्ड ईयर तक।
अगर आप रिजर्वेशन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जैसे कि एससी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और MERIT से एडमिशन लेना चाहते हैं एमकॉम में, तो कम से कम आप भी जो है 85% बना के रखिए अपने थर्ड ईयर तक, 85% तक आपके हो जाएं एमकॉम के लिए। तो नेक्स्ट कैटेगरी देखते हैं फिर क्या है। तो मेरे साथ ही एसटी कैटेगरी से एडमिशन लेना चाहते हैं, एमकॉम में ड्यू से करना चाहते हैं, तो कम से कम आपकी 83% होनी चाहिए। तो हम यहीं बात कर लेते हैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए। देखिए यहाँ पर 84% गया है फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट 2021 का, और 2022 में भी इतना ही जाने वाला है, तो आप कम से कम इतने मार्क्स अपने बना के रखिए। अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं और MERIT से एडमिशन लेना चाहते हैं एमकॉम में, तो यहाँ पे आपकी कम से कम जो है 81% गई है, 81% होनी चाहिए। और मिनिमम जो है यहाँ पर आप सभी को मैं बता दूँ कितनी होनी चाहिए। जैसे कि आप देख सकते हैं 72 गया है एससी कैटेगरी के लिए। यहाँ पर भी आपकी एक कैटेगरी होती है, एक होती है पीडब्ल्यूडी, समझ गए। पीडब्ल्यूडी आपकी तो ये मेन कैटेगरी हो गई, और इस कैटेगरी में भी एक और कैटेगरी होती है, आप जनरल हैं, ओबीसी हैं, एससी हैं, ईडब्ल्यूएस हैं। तो यहाँ पर जो एससी कैटेगरी की गई थी 72 गई थी। वैसे मैं बात करूँ जनरल कैटेगरी की, तो जनरल कैटेगरी के यहाँ पे 71% गई थी हंसराज कॉलेज के लिए। बिल्कुल जैसी आप प्रेफरेंस लगाएंगे उस हिसाब से आपको कॉलेज मिलेगा। तो प्रेफरेंस जैसे भी लगानी है दिल्ली विश्वविद्यालय की, उसके लिए मैं आपको 2022-23 में जैसे भी फॉर्म आएगा वो भी बताऊंगा। बिल्कुल आप जो है यहाँ पर आपको निश्चिंत रहिए 2022-23 की तैयारी के लिए। बिल्कुल, तो नेक्स्ट देख लेते हैं फिर अपन। जिसके पास भी सी डब्ल्यू कोटा है वो एडमिशन लेना चाहता है MERIT से दिल्ली विश्वविद्यालय में एम कॉम में, तो कम से कम 86% आप बना के रखिए। और यहाँ पर जो है प्रायोरिटी दी हुई है, प्रायोरिटी के हिसाब से आपको जो है एडमिशन मिलेगा। बात करते हैं अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं, आपने ENTRANCE दिया है या देंगे एम कॉम का 2022-23 सत्र में, तो उसके लिए आपको कम से कम जो है यहाँ पर देख सकते हैं आपकी one forty one, one forty one जो है आपके ENTRANCE मार्क्स होने चाहिए। और यहाँ पे हम बात करें कि आपकी क्वालिफाइंग परसेंटेज sixty four point forty four, sixty four point sixty, अ, मतलब सिक्सटी फाइव तक आपको रमसम रखनी है अपनी 65% तक। बिल्कुल पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट वाले जो ENTRANCE देंगे, एम कॉम एडमिशन लेंगे, तो आपकी परसेंटेज भी अच्छी होनी चाहिए और जो आपके फाइनल ENTRANCE मार्क्स हैं ये भी अच्छे होने चाहिए। बात करते हैं अगर आप पे सी डब्ल्यू कोटा, कोटा है और आप ENTRANCE देना चाहते हैं एम कॉम का दिल्ली विश्वविद्यालय के लिए 2022-23 सत्र में, तो आपके कम से कम नहीं यहाँ पर 50 प्लस भी अंक अगर मार्क्स होंगे आपके तो आपका एडमिशन हो जाएगा। वो आपको डिपेंड करती है आपने प्रायोरिटी क्या लगाई है, जैसी आपकी प्रायोरिटी होगी उस हिसाब से आपको नंबर मिल जाएगा। जैसे कि मेरे साथियों मैंने आपको सभी का जो है फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट बता दिया है, सभी कैटेगरी का ENTRANCE और MERIT पे। इसकी आप जो है सेपरेट पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप TELEGRAM CHANNEL पे जा सकते हैं। 33 पेजेस की ये पीडीएफ है, 33 पेजेस का मतलब है ENTRANCE MERIT दोनों हैं इसके अंदर, और पीडब्ल्यूडी सीडब्ल्यू सबका है कट ऑफ इसके अंदर, एम कॉम का पूरा शेड्यूल है ये फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट का। तो आप जो है TELEGRAM CHANNEL पे जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। समझ गए साथियों।
आप सभी से एक और अनुरोध है, अभी भी अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि फ्यूचर में कभी भी इन्फॉर्मेशन आएगी दिल्ली विश्वविद्यालय के फॉर्म के लिए तो आपको यहाँ पर सबसे पहले और सबसे सटीक इन्फॉर्मेशन पे आपको मिल जाएगा कि कैसे फॉर्म आ रहे हैं, कैसे आपको फॉर्म फिल करना है, कैसे प्रेफरेंस लगानी है, वो सभी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर सबसे पहले प्रोवाइड हो जाएगी। इसलिए चैनल को कर लो सब्सक्राइब और बगल में दिए गए बेल आइकन को ऑल पे प्रेस रख लो। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी कर दो, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए जो भी आपके दोस्त हैं जो एम कॉम में एडमिशन लेना चाहते हैं किसी भी कैटेगरी से, या तो ENTRANCE देंगे या वो अपना MERIT लेंगे, तो उन सभी को पता चल जाए कि आखिर फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट क्या है। समझ गए? तो मिलते हैं फिर किसी अगली इन्फॉर्मेशन में। जय हिंद मेरे साथियों, जय हिंद, जय भारत।